Welcome all of you. कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। हाजिर हूँ फिफ्थ क्लास की ईवीएस की बुक लुकिंग अराउंड या आसपास के चैप्टर नंबर 17 के पार्ट फाइव के साथ। आपने अक्रॉस the wall या फांदली दीवार चैप्टर के पिछले फोर पार्ट्स में जाना कि मुंबई की नागपाड़ा बास्केटबॉल एसोसिएशन की गर्ल्स को बास्केटबॉल की गेम खेलने के लिए कितनी मेहनत करनी पड़ी, उनको गेम खेलने के लिए किस तरह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ा। उनमें से कुछ परेशानियों के बारे में हमने पिछले पार्ट में बात की थी और अब पार्ट फाइव में गर्ल्स को और क्या-क्या परेशानियाँ खेल खेलने में होती हैं उसके बारे में जानेंगे। यह जानने के लिए आप अपनी फिफ्थ क्लास की ईवीएस की बुक का पेज नंबर 161 ओपन करें या फिर आप इसे अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। One girl, now just look at Zareen's younger brother, he is only five years old. What he says, mummy why do you send Didi to play. एक लड़की ने बोला, अब जरीन के छोटे भाई को ही देखो, यह सिर्फ पाँच छः साल का है, वो भी बोलता है मम्मी तुम दीदी को क्यों भेजती हो। She does not look nice playing like that on the ground. दीदी अच्छी नहीं लगती ग्राउंड में खेलते हुए। Ask him if he will play and he says I am a boy, of course I will play. अगर उससे पूछो कि तू खुद खेलेगा तो बोलता है हाँ मैं तो लड़का हूँ, खेलूँगा। Afsana, but it is good for everyone to play. Afsana, लेकिन सभी बच्चों के लिए खेलना अच्छा है। We have now realised how much we benefit from playing. कितना फ़ायदा होता है खेलने से यह हम अब समझे। I want to be such a good player that other girls and boys would wish to be like me. मैं चाहती हूँ कि मैं बहुत अच्छी खिलाड़ी बनूँ ताकि सब लड़कियाँ और लड़के भी चाहें कि वे मेरे जैसे बने। तो बच्चों, क्या आप भी बड़े होकर कुछ ऐसा बनना चाहते हो जिससे बाकी भी आप जैसा बनना चाहें? आप में से बहुत सारे बच्चे जरूर बनना चाहते होंगे।
डिस्कस, चर्चा करो। What would happen if girls are not allowed to play games?
To study or do some other work of their choice. लड़कियों को पढ़ाई, खेल या उनकी पसंद के कामों से रोका जाए तो क्या होगा? अगर गर्ल्स को पढ़ाई या खेल या फिर उनके मनपसंद कामों को करने से रोकेंगे तो उनमें कॉन्फिडेंस डेवलप नहीं होगा और उनको सेल्फ डिपेंडेंट बनने में भी प्रॉब्लम आएगी और वो अनहैप्पी फील करेंगी। How would you feel if you were not allowed to take part in some game or drama? अगर तुम्हें किसी खेल या ड्रामे में शामिल होने से रोका जाए तो तुम्हें कैसा लगेगा? अगर किसी को भी किसी खेल या ड्रामे में शामिल होने से रोका जाए तो उसे बहुत बुरा लगेगा, क्योंकि उनको अपना टैलेंट दिखाने का मौका नहीं दिया जा रहा।
Have you heard of any women players? Name them and the games they play. खेल के क्षेत्र में तुमने किन किन महिला खिलाड़ियों के बारे में सुना है? कौन कौन और किस खेल में हैं?
तो बच्चों, आपने कुछ वोमेन प्लेयर्स के नाम जरूर सुने होंगे, जैसे कि पीवी सिंधु, सानिया नेहवाल, ये बैडमिंटन खेलती हैं, पीटी उषा, ये एथलेटिक में हिस्सा लेती हैं, कर्णम मल्लेश्वरी, ये वेट लिफ्टर हैं। In which areas other than sports have you heard of women getting recognition? तुमने खेल के अलावा और किस क्षेत्र में पहचान बनाने वाली महिलाओं के बारे में सुना है? बच्चों, आजकल महिलाएं हर क्षेत्र में अपनी पहचान बना चुकी हैं। तो बच्चों, आपने सुनीता विलियम्स जो कि अंतरिक्ष में गई थी, उनका नाम जरूर सुन रखा होगा। कर्णम मल्लेश्वरी जो कि एक वेट लिफ्टर हैं, उनका नाम भी आपने सुना होगा। बचेंद्री पाल जो कि माउंट एवरेस्ट पर चढ़ी थी, उनका नाम भी आपने जरूर सुना होगा। इसी तरह महिलाएं आजकल हर क्षेत्र में अपनी पहचान बना चुकी हैं। Are these women less known than men? भाई, तुम्हें क्या लगता है कि पहचान बनाने वाली महिलाओं के नाम पुरुष या लड़कों के नामों की अपेक्षा कम जाने जाते हैं? ऐसा क्यों?
No, these women are recognized same as men.
ये महिलाएं भी पुरुषों के समान ही जानी जाती हैं। How would you find the world to be if girls never got a chance to take part in games, drama or dance? How would you feel if such a thing happened to boys? अगर सभी लड़कियों को खेल या ड्रामे का मौका ना दिया जाए तो ऐसी दुनिया तुम्हें कैसी लगेगी? ऐसा ही सभी लड़कों के साथ हो तो तुम्हें कैसा लगेगा? ऐसी दुनिया किसी को भी अच्छी नहीं लगेगी, क्योंकि ये दुनिया अधूरी दुनिया होगी। ऐसी दुनिया में संतुलन नहीं होगा। महिलाओं और पुरुषों की बराबर भागीदारी से ही संतुलन स्थापित हो सकता है। Do you know of any woman or girl who you would want to be like when you grow up? Think of names other than a film actor or a model. क्या तुम किसी लड़की या महिला को जानते हो जिसके जैसा तुम बनना चाहते हो? फिल्म एक्टर और मॉडल छोड़कर कुछ और सोचो। तो बच्चों, आप सोचकर देखें कि आप किस महिला की तरह बनना चाहते हो और अपना एक्सपीरियंस शेयर करें। Afreen, I just want to say that if you have some dreams for yourself, give your best to fulfil them. मैं सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ कि जब तुम कुछ बनने का सपना देखते हो तो उसे करने की पूरी कोशिश करो। Khushnoor, if you have a wish or a dream, have courage to speak about it. If you do not do this now, you may regret later. अगर यह लगता है कि हमें कुछ बनना है तो उसके लिए पहले खुलकर कहना चाहिए, अपनी इच्छा बतानी चाहिए। अगर यह नहीं किया तो बाद में पछतावा होगा। We said the newspaper wrote about all of you. हमने कहा तुम्हारे बारे में अखबार में आया है।
Now students will read about you in this book. How do you feel?
अब इस किताब में भी तुम्हारे बारे में छपेगा। यह सोचकर तुम्हें कैसा लगता है? Afreen, we are so happy about it that we have no words to explain our happiness. We now feel we must play even better to make our area and our country famous. Afreen, यह जानकर बहुत खुशी हुई, अजीब सी खुशी। ऐसा लगता है कि हम और अच्छा खेलें, अपने इलाके का, देश का नाम आगे बढ़ाएं। ऑल गर्ल्स, सब लड़कियां। Yes, this is our wish too. हाँ, हमारी भी यही इच्छा है।
The newspaper report said Afsana has jumped over the wall.
अखबार की रिपोर्ट में लिखा था, अफसाना दीवार फांद चुकी है। The gender wall that her mother had put up for her.
लिंग भेद की दीवार भी जो इसकी माँ ने खड़ी की है। What do you understand by gender bias? लिंग भेद का क्या मतलब होगा? जेंडर बायस का मतलब है लड़कियों को कम इम्पोर्टेंस देना और लड़कों को ज़्यादा। तो बच्चों, आपने इस चैप्टर में गर्ल्स को गेम्स खेलने के लिए आने वाली प्रॉब्लम्स के बारे में जाना। Thanks a lot.